हर किसी के पास यार पैसे नहीं होते, इतना बजट नहीं होता कि वो अपना एक हाई लेवल का gaming pc build कर सके। तो गाइस इसी चीज़ को देखते हुए हमने कर दिया है गाइस आपके लिए ट्वेंटी फाइव थाउजेंड का pc build. इस पीसी में आप जी टी फाइव खेल सकते हो, फ्री फायर, पबजी सारे गेम खेल सकते हो 1080p पे गाइस, और editing भी आप 1080p कर सकते हो। तो गाइस जो भी इस पीसी में यूज़ किए गए कंपोनेंट है उनकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से जाके आप इसको परचेज कर सकते हो। Without wasting your time let's get start this video. So guys बात करें फर्स्ट कंपोनेंट की तरफ जो कि है processor. तो गाइस processor इसमें यूज़ किया गया है इंटेल की तरफ से आने वाला उनका कोर आई थ्री टेन टेन हंड्रेड एफ। इसके अंदर आपको चार कोर और आठ थ्रेड देखने के लिए मिल जाते हैं। मैक्स टर्बो फ्रिक्वेंसी की बात करें, इसमें आपको फोर पॉइंट थ्री गीगाहर्ट्ज़ की मैक्स टर्बो फ्रिक्वेंसी देखने के लिए मिल जाती है। ये processor आपको अमेजोन पे इजीली सेवन थाउजेंड से एट थाउजेंड के बीच देखने के लिए मिल जाएगा। सो गाइस बात करें इसमें यूज़ किए गए motherboard के बारे में, तो गाइस processor हमने इसमें टेन जनरेशन का यूज़ किया है जो कि ट्वेल्व हंड्रेड सॉकेट है। तो गाइस हमको ट्वेल्व हंड्रेड सॉकेट का motherboard लेना पड़ेगा। सो गाइस motherboard इसमें यूज़ किया गया है एम एस आई की तरफ से आने वाला उनका H four ten M pro V H motherboard जो कि ट्वेल्व हंड्रेड सॉकेट को सपोर्ट करता है। इसमें आपको D D R four RAM supported देखने के लिए मिल जाता है। सो गाइस बात करें नेक्स्ट कंपोनेंट की जो कि है रैम। गाइस रैम इसमें यूज़ की गई है एक्स पी जी की तरफ से आने वाली उनकी एट जी बी की रैम जो कि बत्तीस सौ मेगाहर्ट्ज़ पे क्लॉकड है। इसको आप थोड़ी बहुत और क्लॉक भी कर सकते हो। और इसमें गाइस आपको ये खासियत है कि आपकी ये पावर कम कंज्यूम करेगी। बात करें गाइस नेक्स्ट कंपोनेंट जो कि है स्टोरेज। स्टोरेज में इसमें यूज़ की गई है डब्ल्यू डी ग्रीन की तरफ से आने वाली उनकी वन ट्वेंटी जी बी की S S D. S S D से गाइस परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक ठीक ठाक हो जाती है, इसलिए गाइस इस बिल्ड में हमने एस एस डी यूज़ की है। गाइस बात करें नेक्स्ट कंपोनेंट की जो कि है गाइस grafic card. सो हाँ गाइस grafic card इसमें यूज़ किया गया है असूस की तरफ से आने वाला उनका G T seven ten graphic card जो कि आपको हल्की फुल्की gaming करा सकता है, जैसे G T five, R D R two, free fire, PUBG आपके सारे गेम चला देगा। तो गाइज़ ये आपको अमेज़न पे इजीली अवेलेबल है, आप वहाँ से जाके इसको परचेज भी कर सकते हैं। गाइज़ बात करें नेक्स्ट कंपोनेंट जो कि guys power supply. So guys power supply इसमें यूज़ की गई है एंटेक की तरफ से आने वाली उनकी वी एस फाइव हंड्रेड जो कि फाइव हंड्रेड वोल्ट की power supply है। ये हमारे pc build के लिए काफ़ी ज़्यादा इनफ है। सो गाइस बात करें नेक्स्ट कंपोनेंट की जो कि है गाइस कैबिनेट। तो गाइस कैबिनेट मैं आपको प्रॉपर नहीं बताने वाला हूँ क्योंकि भाई जिसका बजट ज़्यादा है तो आप एक अच्छा सा कैबिनेट ले सकते हो, अगर आपका बजट कम है तो आप लो लेवल एक कैबिनेट ले सकते हो। सो गाइस ओवरऑल बात करें इस पीसी की परफॉर्मेंस के बारे में, सो गाइस मुझे यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ठीक ठाक परफॉर्मेंस देखने के लिए मिली। मैंने इस पर G T five ten eighty P चलाया, इसमें मुझे फोर्टी एफ पी एस मेंटेन हो रहे थे। सो गाइस इसी के साथ इस वीडियो का एंड करते हैं और मिलेंगे आपको जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.